Hello guys, welcome back to my channel. आपको वीडियो के टाइटल से ही पता चल गया होगा आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री किया था, आज हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ करेंगे। तो कौन सा क्वेश्चन है ये? ये है क्लास टेंथ की मैथ्स की NCERT का एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर फोर। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। इसमें बोला है a chord of a circle of radius 10 centimeter subtends a right angle at the center. तो एक सर्कल है, यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। उसमें बोला गया है एक कॉर्ड है, तो एक कॉर्ड बना देते हैं, ये बना लिया। उसने बोला है इस सर्कल का रेडियस क्या है, टेन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो मैंने ये सेंटर मान लिया और रेडियस क्या है, टेन सेंटीमीटर है। Subtends a right angle at the centre. कौन राइट एंगल बना रहा है, एक कॉर्ड। तो जो कॉर्ड है, ये वाली जो कॉर्ड है वो क्या कर रही है, सेंटर पर 90 डिग्री बना रही है। तो देखो एंगल कैसे सबटेंड करते हैं, इसका मतलब क्या है। देखो एक कॉर्ड है, उसके दो एंडिंग पॉइंट्स है, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट ये। तो दोनों एंडिंग पॉइंट को सेंटर से जोड़ दो, तो इनके बीच में 90 डिग्री बनेगा, यहाँ पे 90 डिग्री आएगा। तो इसने बोला है एक सेंटर है जिसका मैंने नाम दे दिया ओ, और एक कॉर्ड है जिसका नाम मैंने दे दिया ए और बी। तो इसने बोला है जो ए बी है वो सेंटर पे 90 डिग्री बना रहा है। तो हम क्या करते हैं, दोनों एंडिंग पॉइंट लेते हैं और उसको सेंटर पे कनेक्ट कर देते हैं। जो एंगल बनेगा वो हमारा क्या है, 90 डिग्री है। तो यही बताने की इसने कोशिश करी है। अब हमें समझ आ गया कि इस लाइन का क्या मतलब है। एक कॉर्ड है वो सेंटर पे 90 डिग्री बना रही है, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे। इसने बोला है find the area of corresponding minor segment और मेजर सेगमेंट। पिछले वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि सेक्टर क्या होता है। इस वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे सेगमेंट क्या होता है। फिर हम क्या करेंगे, अपना फर्स्ट पार्ट निकालेंगे, देन हम सेकंड पार्ट निकालेंगे। अब देखो सेगमेंट क्या होता है। एक सर्कल बनाया, एक कॉर्ड बनाई। अब देखो कॉर्ड से जो छोटा वाला एरिया होगा, जो कि हमारा क्या है, ये वाला, इसे बोलेंगे हम माइनर सेगमेंट। और जो कॉर्ड से जो बड़ा वाला एरिया होगा, मतलब इससे ऊपर वाला एरिया, ये हमारा क्या होगा, मेजर सेगमेंट। इतनी सी बात है। अब हमें इस डायग्राम की हेल्प से माइनर सेगमेंट निकालना है, हमारा फर्स्ट पार्ट। तो वो कैसे निकालेंगे देखते हैं। तो फर्स्ट पार्ट है, हमें माइनर सेगमेंट निकालना है।
Minor segment. Minor segment क्या है इसमें? इस कोड के नीचे वाला पार्ट, इट मीन्स छोटा वाला पार्ट। इट मीन्स जो ये येलो वाला पार्ट है वो क्या है मेरा? माइनर सेगमेंट है। तो ये कैसे निकालेंगे? आप देखो यहाँ पे छोटा छोटा दिखाई दे रहा है, इसको बड़ा कर देते हैं। तो इसको मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, सिर्फ इस वाले पार्ट को, ओ ए बी ओ को। तो मैंने इसको यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। ये है ए, ये है बी, ये है ओ। अब देखो ये पूरा पार्ट क्या है? सेक्टर है। तो इसको मैं यहाँ लिख देती हूँ। तो यहाँ लिख दिया एरिया ऑफ सेक्टर। अब देखो इस पूरे में से अगर ये ट्रायंगल का एरिया घटा दूं तो क्या बचा? सिर्फ मेरा सेगमेंट वाला पार्ट बचा, माइनर सेगमेंट बचा। तो माइनस एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो हमारे माइनर सेगमेंट का फॉर्मूला बना area of sector minus area of triangle. अब हम क्या करेंगे, सिर्फ फॉर्मूला पुट करेंगे। इक्वल टू का इक्वल टू में लिख दिया है। एरिया ऑफ सेक्टर फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, theta upon three sixty into pi r square, minus का माइनस एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब देखो ये क्या है, रेडियस है, रेडियस हमें गिवन है टेन, यहाँ पे भी लिख दिया मैंने टेन। अब देखो इसने बोला है एरिया ऑफ ट्रायंगल, यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा ट्रायंगल का? एरिया ऑफ ट्रायंगल आपने ये पढ़ा होगा कि एक एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half into side one into side two into sine theta. और जो ये थीटा है वो साइड वन और साइड टू के बीच का है। तो यहाँ पे कौन सी दो साइड के बीच में एंगल बन रहा है? एंगल बन रहा है हमारा यहाँ पे ये नाइन्टी, तो कौन साइड के बीच में बना हुआ है? ओ ए और ओ बी के। अब वैल्यू पुट करेंगे तो थीटा जो कि क्या है हमारा नाइन्टी, यहाँ पे हम क्या निकाल रहे हैं, सेक्टर का एरिया निकाल रहे हैं। तो नाइन्टी अपॉन थ्री सिक्सटी इंटू यहाँ पे बोला है थ्री पॉइंट वन फोर यूज़ करने के लिए, तो वही यूज़ करेंगे, three point one four into r square. R क्या है हमारा टेन, तो टेन का square minus half into side क्या है हमारे यहाँ पे ओ ए, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, रेडियस भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, रेडियस लिख रही हूँ, इंटू साइड टू क्या है हमारी ओ बी, ये भी रेडियस है तो यहाँ पे मैं रेडियस लिख रही हूँ, इंटू साइन थीटा, थीटा क्या है हमारा नाइन्टी।
अब देखो जीरो से जीरो कैंसिल, नाइन फोर जा thirty six, one upon four into three point one four into, अब टेन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टेन इंटू टेन। अब देखो ये डेसिमल हटा देंगे, कितने नंबर है पीछे, दो, तो नीचे क्या आ जाएंगे, दो जीरो आ जाएंगे। माइनस का माइनस हाफ इंटू रेडियस क्या है, टेन, तो ten into ten into sine ninety. Sine ninety की वैल्यू कितनी होती है, साइन नाइन्टी की वैल्यू होती है वन, तो यहाँ जाएगा वन। अब इसे सॉल्व करेंगे, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, तो बचा three one four upon four, minus का माइनस। अब देखो टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, अब यहाँ क्या बचा, फाइव टेन जा फिफ्टी, और नीचे क्या है, वन बचा, तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो इसे हम डिवाइड करेंगे, क्या आता है, तो थ्री वन फोर को डिवाइड किया फोर से, तो आया हमारा seventy eight point five, minus का माइनस फिफ्टी। अब दोनों को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। ये एरिया है तो यूनिट क्या आएगी, स्क्वायर में आएगी। और अभी यहाँ पे क्या चल रहा है हमारा, सेंटीमीटर, तो आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये मेरा क्या आ गया, फाइनल आंसर आ गया है। तो ऐसे निकालते हैं हम अपना माइनर सेगमेंट। इसमें कुछ नहीं करना है, आप क्या करो, पहले एरिया ऑफ सेक्टर निकाल दो। जब हम एरिया ऑफ सेक्टर निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, ये पूरा येलो पार्ट आ जाएगा, ठीक है। तो एरिया ऑफ सेक्टर निकालेंगे हम, जब ये वाला पार्ट निकालेंगे तो ये पूरा आ जाएगा। लेकिन अब क्या करेंगे, हम माइनस कर देंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल से क्या होगा, ये वाला पार्ट क्या करेंगे हम, हटा देंगे। तो कौन सा पार्ट बचा सिर्फ हमारा येलो, ये वाला। हमने क्या करा, एरिया ऑफ सेक्टर लिया, उसको माइनस कर दिया एरिया ऑफ ट्रायंगल से, तो हमारा क्या आ गया, माइनर सेगमेंट आ गया है। अब अगला हम निकालेंगे अपना सेकंड पार्ट। अब हमें निकालना है मेजर सेक्टर। तो मैंने आपको बताया था फॉर्मूला मेजर सेक्टर का क्या होता है, theta upon three sixty into pi r square. लेकिन यहाँ पे थीटा क्या है वो हम देखेंगे। तो ये डायग्राम था। अब देखो ये 90 जो है ये माइनर सेक्टर का एंगल है, मुझे निकालना है मेजर सेक्टर का। तो मुझे क्या चाहिए, ये वाला एंगल चाहिए, तो ये निकालेंगे कैसे। देखो पूरा एंगल होता है गोल का, वो क्या होता है 360 का।
उसमें से क्या करेंगे हम, ये माइनर सेक्टर का काट देंगे, माइनस नाइन्टी, तो कितना एंगल आएगा 270। इट मीन्स ये वाला एंगल क्या है 270। तो यहाँ पे पुट करते हैं 270 अपॉन 360 इंटू पाई, यहाँ पे क्या दिया हुआ है 3.14 इंटू रेडियस क्या है 10, तो 10 का स्क्वायर। अब देखो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, यहाँ जाएगा 27 अपॉन 36 इंटू 3.14 इंटू, इसको सॉल्व करेंगे 10 इंटू 10, यहाँ पे डेसिमल हटा देंगे, यहाँ आ जाएगा दो ज़ीरो। देखो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, यहाँ लिख देंगे 27 अपॉन 36 इंटू 314। अब देखो आप इसे 3 के टेबल से भी काट सकते हो, मैं 9 से काट रही हूँ। नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो ये आ गया three upon four into three one four. अब देखो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। 314 को 3 से मल्टीप्लाई करा तो क्या आएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, कैरी आ गया, थ्री वन जा थ्री, वन फोर, थ्री थ्री जा नाइन, तो ये आ गया nine four two upon four. अब देखो ये 2 से भी कट रहा है, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, वन बचा टू सेवन जा फोर्टीन, टू वन जा टू, तो ये आ गया four seven one upon two. अब इसे फिर 2 से डिवाइड करेंगे, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, वन बचा टू फाइव जा टेन, फिर वन बचा पॉइंट टू फाइव जा टेन, तो ये आ गया 235.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये एरिया है तो यहाँ पे स्क्वायर आएगा, और हमारा क्या चल रहा है यूनिट यहाँ पे सेंटीमीटर, तो यहाँ पे आ गया सेंटीमीटर, तो ये हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये मेरा फाइनल आंसर आ गया है। तो इसका फर्स्ट पार्ट भी हो चुका है जो कि है माइनर सेगमेंट, वो हम निकाल चुके हैं, जिसका आंसर आया था 28.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका सेकंड पार्ट जो कि था मेजर सेक्टर, वो भी हम निकाल चुके हैं, जिसका आंसर आया है 235.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल बिल्कुल मत भूलना। तो अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। Thanks for watching.